हेलो गाइस, मेरे पास है Lava Blaze 2 5G। ये फोन ग्लास बैक के साथ आता है और इसके पीछे की तरफ रिंग लाइट जैसे फीचर्स है। ये फोन जैसे अच्छा डिजाइन के साथ आता है, इसमें अच्छा अच्छा फीचर्स भी है। आज इस वीडियो में इसका कुछ हिडन फीचर्स या टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसमें डिफॉल्ट इंटरनेट स्पीड मीटर है। ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर डिस्प्ले में आना है, नेटवर्क स्पीड है, इसको आपको ऑन कर लेना है। ऑन करने के साथ साथ आप देख सकते हो स्टेटस बार में इंटरनेट स्पीड मीटर ऑन हो चुका है। इस फोन में आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसमें डिफॉल्ट गूगल की डायलर रहता है, तो आप लावा की डायलर को अल्टरनेट में यूज करना। यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग अनाउंसमेंट सुनाई नहीं देता है। इसमें ऐप लॉक जैसा फीचर्स भी मिलता है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर सिक्योरिटी में आना है, ऐप लॉक दिखाई देगा, तो आप कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर लॉक लगा सकते हो। लावा ने Blaze 2 5G में कंजूसी नहीं किया है, इसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दे दिया है। ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर डिस्प्ले में आना है और यहाँ पर स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, इसको आप हाई पर सिलेक्ट कर लीजिए। इस फोन के पीछे में रिंग लाइट है, उसको ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर डिस्प्ले में आना है और यहाँ पर रिंग लाइट दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है। तो यहाँ पर रिंग लाइट टाइमिंग को आप स्विच भी कर सकते हो, ब्राइटनेस लेवल को आप यहाँ पर बढ़ा सकते हो और घटा सकते हो। इस लाइट को आप किस कंडीशन पर ऑन करना चाहते हो तो यहाँ पर आप सारे कंडीशन को सिलेक्ट कर सकते हो। इस Lava Blaze 2 5G में एक इंटरेस्टिंग फीचर्स मिलता है दोस्तों। यहाँ पर जो सारा ऐप का आइकन है उसका आइकन को आप चेंज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर क्रोम ब्राउजर का जो आइकन है उसको मैं चेंज करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर डिस्प्ले में आना है और यहाँ पर होम सेटिंग्स पर आना है। यहाँ पर है कस्टमाइज ऐप आइकन, तो यहाँ पर आपको टैप करना है। तो क्रोम ब्राउजर का जो आइकन है इसको मैं यहाँ पर चेंज करता हूँ। तो चेंज करने के लिए यहाँ पर माई फोटो पर जाता हूँ दोस्तों। यहाँ पर फोटो में आकर यहाँ पर मेरा फोटो को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर सेव टू कॉपी कर दिया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो क्रोम ब्राउजर का जो आइकन है वो घट चुका है और यहाँ पर मेरा फोटो लग गया है। तो आप ऐसे ऐप का आइकन को चेंज करके आपका फोन को एक बेहतरीन लुक दे सकते हो। आप फोन को लॉक या अनलॉक करने के लिए पावर बटन का इस्तेमाल करते हो, लेकिन इसमें शॉर्टकट मिलता है। लॉक करने के लिए डिस्प्ले के ऊपर डबल टैप करिए, अनलॉक करने के लिए डिस्प्ले के ऊपर डबल टैप करिए। तो ये दोनों फीचर्स को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको आना होगा स्पेशल फंक्शन की तरफ। पहला जो ऑप्शन है double tap to wake up and sleep, इसको ऑन कर लेना है और डबल टैप टू लॉक दूसरा ऑप्शन को भी ऑन कर लेना है। इस Lava Blaze 2 5G में यूट्यूब का एक प्रीमियम फीचर्स आपको फ्री में मिलेगा। तो आप यूट्यूब का कोई भी वीडियो यहाँ पर बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो। पहला आप वीडियो को प्ले कर लीजिए, इसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन कंट्रोल सेंटर में आना होगा, बैकग्राउंड स्ट्रीमिंग दिखाई देगा, इसको आपको ऑन कर लेना है और आपका यूट्यूब का वीडियो जो है बैकग्राउंड में चलता रहेगा। इस Lava Blaze 2 5G में वर्चुअल रैम का फीचर्स है। मेरे पास six G B one twenty eight G variant है, मैं चाहता हूँ तो और सिक्स जी बी रैम को बढ़ा सकता हूँ, मेरा टोटल ट्वेल्व जी बी रैम होगा। तो इसके लिए मुझे आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर अबाउट फोन में आना है, यहाँ पर रैम के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर है सेट वर्चुअल रैम, तो यहाँ से मैं up to six G B RAM को बढ़ा सकता हूँ। इस फोन में भी ऐप क्लोन का फीचर्स मिलता है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, स्पेशल फंक्शन में आना है, ऐप क्लोन दिखाई देगा। मेरे फोन में फेसबुक इंस्टॉल है तो उसको मैं इजीली क्लोन कर सकता हूँ। यहाँ पर बहुत सारी ऐप का नाम दिखाई दे रहा है, उसको आप इंस्टॉल करके क्लोन कर सकते हो। इस Lava Blaze 2 5G में स्मार्ट टच का फीचर्स मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं टैप करके बहुत सारा मेनू को ओपन कर सकता हूँ। यहाँ से मैं स्क्रीनशॉट ले सकता हूँ, होम बटन पर आ सकता हूँ इजीली। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आपको स्मार्ट टच दिखाई देगा, इसको ऑन कर सकते हो। इसको अगर आप चाहते हो तो जेस्चर्स मोड में भी यूज कर सकते हो। आपका फोन लॉक है, अब तुरंत कैमरा को ओपन करना चाहते हो, पावर बटन को दो बार प्रेस करिए, यहाँ पर कैमरा तुरंत ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप फोटो क्लिक कर सकते हो, वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हो। इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना है, यहाँ पर क्विक ओपन कैमरा है, इसको आप ऑन कर लीजिए। ये phone side mount fingerprint sensor के साथ आता है और इस फिंगरप्रिंट सेंसर में बहुत सारे हिडन फीचर्स है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना है और यहाँ पर फिंगरप्रिंट फंक्शन दिखाई देगा। तो यहाँ से आप कॉल को आंसर कर सकते हो। इस फिंगरप्रिंट के जरिए आप फोटो क्लिक कर सकते हो, वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हो और यहाँ पर आप डायरेक्ट होम स्क्रीन में भी जंप कर सकते हो। अब इतने देर से वीडियो देख रहे हो, आपको एक बोनस टिप्स तो मिलना चाहिए। आप देख सकते हो सेल्फी कैमरा के आसपास में एक येलो कलर का लाइट है। ये लाइट हर टाइम ऑन रहता है। आप जितना मर्जी एप्लीकेशन को ओपन कर लो या यूज भी कर लो, ये लाइट ऑफ नहीं होता है। तो इस लाइट को आप आपके फोन में भी ऑन कर सकते हो। इसके लिए कुछ स्टेप्स को आपको फॉलो करना होगा। पहला, आप मेरा डिस्क्रिप्शन पर चेक करिए, एक एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिलेगा जिसका नाम है रिंग रिंग एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन बहुत ही छोटी एमबी का एप्लीकेशन है, तो इसको आप जल्दी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। आगे का जो सारा प्रोसेस है मैं आपको आसान तरीके से समझाता हूँ। जब आप पहली बार इस ऐप को ओपन करोगे, इसका होम स्क्रीन सेटिंग्स कुछ ऐसे दिखाई देगा। यहाँ पर एक बटन है, इसको आपको ऑन करना है। ऑन करने के साथ साथ राइट साइड में एक सर्किल आ जाएगा। इस सर्किल को इस कंट्रोलर के जरिए सेल्फी कैमरा के आसपास में लेकर आना होगा। इसके बाद इसको अच्छी तरीके से फिट करने के लिए ऊपर की तरफ जो बार है उसको अप एंड डाउन करना होगा। ये अच्छी तरीके से फिट हो जाएगा। ऐसे भी आप मेरा सारा सेटिंग्स भी देख सकते हो। इसके बाद आपको कलर को चूज करना होगा। यहाँ पर कलर में आना है, यहाँ पर आपको सिंगल कलर को सिलेक्ट करना है। आपका फेवरेट कलर को आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। ऐसे भी कुछ यहाँ पर प्रीसेट कलर रहता है, तो यहाँ पर मैं प्रीसेट कलर में आके येलो कलर को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। आउटर रिंग कलर में भी यहाँ पर आकर प्रीसेट कलर में येलो कलर को सिलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर देता हूँ। एक बात याद में रखना, दोनों कलर को आपको सेम रखना होगा। तो यहाँ पर सेम कलर का एक सर्कल बनेगा जो देखने में प्यारा सा लगता है। तो आप जितना मर्जी एप्लीकेशन को ओपन कर लो, लाइट ऑफ भी नहीं होता है। तो क्या सोच रहे हो, जल्दी से जाओ और मेरे डिस्क्रिप्शन से रिंग रिंग एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। इस फोन में स्क्रीनशॉट लेने के लिए बहुत सारा तरीका है। पहला जो तरीका है, वॉल्यूम का डाउन बटन और पावर बटन को सेम टाइम में प्रेस करके यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और सबसे जो आसान तरीका रहता है, आप थ्री फिंगर को डाउन करके ऐसे स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो इस थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ स्पेशल फंक्शन में आना है और यहाँ पर जो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट ऑप्शन है इसको आपको ऑन कर लेना है। इस Lava Blaze 2 5G में साइड बार का फीचर्स है, ये डिफॉल्ट ऑन नहीं रहता है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना है और यहाँ पर जो साइड एप्लीकेशन बार है इसको आपको ऑन करना है। इसके बाद आप राइट साइड से टैब एंड होल्ड करके रखोगे तो यहाँ पर साइड बार खुलकर आ जाएगा। अब जो जो एप्लीकेशन को ज्यादा यूज करते हो शॉर्टकट के लिए आप यहाँ पर इंसर्ट करके रख सकते हो। आप देख सकते हो मेरे होम स्क्रीन में जो क्लॉक का विजेट है कुछ अलग स्टाइल में दिखाई दे रहा है। ऐसे विजेट को आप आपके फोन में भी ऑन कर सकते हो। इसके लिए आपको ऐसे होम स्क्रीन में टू फिंगर से पिंच करना होगा। यहाँ पर विजेट पर आना है, थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद क्लॉक विजेट दिखाई देगा। यहाँ पर तरह तरह का क्लॉक विजेट रहता है, तो यहाँ से आप कोई भी क्लॉक विजेट को सेट कर सकते हो। इस Lava Blaze 2 5G में नोटिफिकेशन हिस्ट्री का फीचर्स है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर नोटिफिकेशन की तरफ आना है। नोटिफिकेशन हिस्ट्री को आप ऑन कर लीजिए। 24 आवर्स में आपके डिवाइस में जितना सारा नोटिफिकेशन आएगा यहाँ पर सेव होकर रहेगा, आप बाद में आकर चेक भी कर सकते हो। आप चाहते हो जब आपके फोन में इनकमिंग कॉल आए रिंगटोन के साथ साथ आपका फोन वाइब्रेट करना स्टार्ट कर दे, तो इसके लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर आपको आना है साउंड एंड वाइब्रेशन की तरफ और यहाँ पर वाइब्रेट एंड हैप्टिक्स में क्लिक करना है और इस ऑप्शन को आपको ऑन कर लेना है। इस Lava Blaze 2 5G में फ्लिप टू म्यूट का फीचर्स भी मिलता है। जब आपके फोन में इनकमिंग कॉल आता है, फोन को पलट दोगे तो म्यूट हो जाएगा। तो इस ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, स्पेशल फंक्शन में आना है, फ्लिप टू साइलेंट है, इसको आपको ऑन कर लेना है। जब आप फोन को स्विच ऑफ करने के लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करते हो तो यहाँ पर गूगल असिस्टेंट ओपन होता है, पावर मेनू नहीं आता है। तो पावर मेनू को ऑन करने के लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ और यहाँ पर स्पेशल फंक्शन में आना है और यहाँ पर press and hold the power button है, यहाँ पर होल्ड फॉर गूगल असिस्टेंट है, इसको आपको ऑफ कर देना है। इसके बाद आप पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करोगे तो यहाँ पर पावर मेनू खुलकर आ जाएगा और आप फोन को इजीली स्विच ऑफ कर सकते हो। इसमें डिफॉल्ट चार्जिंग एनिमेशन मिलता है। आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, पर्सनलाइजेशन एंड वॉलपेपर में क्लिक करना है। यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन है, यहाँ पर तरह तरह का एनिमेशन है, तो आपके मर्जी से आप कोई भी एनिमेशन को चूज कर सकते हो। इस Lava Blaze 2 5G में वाईफाई टेथरिंग का फीचर्स मिलता है। आप सेम टाइम में वाईफाई एंड हॉटस्पॉट को ऑन कर सकते हो। आपका वाईफाई का इंटरनेट इस हॉटस्पॉट के जरिए दूसरा कोई डिवाइस को आप इंटरनेट दे सकते हो। इस फोन को मैं नेविगेशन बटन पर यूज कर रहा हूँ। इसको अगर आप चाहते हो तो फुल स्क्रीन क्योंकि जेस्चर्स में यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको आना है सीधा सेटिंग्स की तरफ, यहाँ पर नेविगेशन बार दिखाई देगा, तो यहाँ से आप जेस्चर्स नेविगेशन को सिलेक्ट कर लीजिए और आप फुल स्क्रीन में इस फोन को आराम से यूज करिए। तो दोस्त ये तो था कुछ फीचर्स जो Lava Blaze 2 5G में देखने को मिल जाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगा है तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। हो सके तो ये वीडियो आपके दोस्त के साथ शेयर कर देना, उसका और हमारा दोनों का मदद होगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।